Hello guys, welcome back to my channel. Friends, आज हम cooker में veg biryani बनाना सीखेंगे। ये रेसिपी बहुत ही आसान है, जल्दी बनने वाली है और टेस्ट में तो ये लाजवाब है। चावल पसंद करने वालों के लिए तो ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, share एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियाँ ली हैं, बीन, मटर, एक आलू, एक टमाटर, शिमला मिर्च, हरी मिर्च, धनिया, पनीर, कुछ खड़े मसाले लिए हैं, सोयाबीन की बड़ी, इन्हें हम भिगा कर रखेंगे दो मिनट के लिए। प्याज बारीक काट लिए हैं। यहाँ पर मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है। यहाँ पर दो कटोरी बासमती चावल लिए मैंने और इनको दो तीन बार साफ पानी से धो लेंगे। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में सरसों का तेल लिया है और तेल हो चुका है। इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे और इनको गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भूनेंगे।
ये प्याज मैं फुल रखूँगी ये।
यहाँ पर मैं गैस का फ्लेम हाई कर दूँगी जिससे ये अच्छे से प्याज मेरे गोल्डन हो जाएं। बिरयानी में गोल्डन प्याज की एक ख़ास अहमियत है, इसके बगैर आपकी बिरयानी अधूरी लगेगी, इसलिए इन प्याज को ज़रूर डालें। ये देखिए, आप देख सकते हैं प्याज ब्राउन होने लगा है, इनको थोड़ा ब्राउन और करेंगे। ये देखिए, प्याज ब्राउन हो चुके हैं, इन्हें हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं आराम से इसका ऐसे साइड से लगा के तेल अच्छे से निकाल के हम प्याज बाहर निकाल लेंगे अपना। इसके बाद हम कटा हुआ पनीर फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का सा फ्राई करना है। हल्का हल्का फ्राई करने के बाद हम बाहर निकालेंगे। ये देखिए पनीर हो चुका है, इसको भी हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारी सब्जियां फ्राई करेंगे। ये देखिए अब ये शिमला मिर्च फ्राई कर रहे हैं। इन सब्जियों के आप cooker में भी फ्राई कर सकते हैं और यदि आपके पास में बड़ी कढ़ाई है तो सारी सब्जियों को एक बार में भी फ्राई कर सकते हैं। ये देखिए अब यहाँ पर मेरी बीन जो है इन्हें फ्राई कर लिया है। देखिए हल्का फ्राई करेंगे और इसके बाद जो है आलू कटे हुए इसे फ्राई कर लेंगे। देखिए आलू हो चुके हैं। कढ़ाई में यहाँ पर थोड़ा ऑयल ज़्यादा है तो इसे मैं यहाँ पर कम कर लूँगी।
उसके बाद जो साबुत मसाले लिए हैं, वो उसमें हम फ्राई कर लेंगे। साबुत मसाले में लाल मिर्च, तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग और दो तीन काली मिर्च लिए हैं। ये हल्के फ्राई हो चुके हैं। उसके बाद में लहसुन और प्याज का पेस्ट हम यहाँ पर ऐड कर लेंगे और उसको हल्का फ्राई करेंगे, जिससे कि हमारे अदरक और लहसुन के कच्चेपन की स्मेल निकल जाए। गैस का फ्लेम हम यहाँ पर मीडियम ही रखेंगे, जिससे हमारे मसाले ज़्यादा ना जलें। इसको चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद जो बचे हुए प्याज थे, उसको भी हम कढ़ाई में ऐड कर लेंगे और उसको गोल्डन ब्राउन होने तक उसको भी हम भूनेंगे। यहाँ पर जो मैंने दो तीन मिर्ची काट कर रखी थी, उसको भी हम डाल लेंगे और उनके साथ उनको भी हल्का फ्राई करने देंगे। ये देखिए, अच्छे फ्राई हो चुके हैं। इसके बाद में कटा हुआ टमाटर ऐड कर लेंगे और तब तक टमाटर सॉफ्ट ना हो, इसको हम अच्छे से पकाएँगे। दो मिनट के बाद टमाटर सॉफ्ट हो जाएगा, उसके बाद अपने फ्राई किए हुए सब्ज़ियाँ सारे इसमें हम ऐड कर देंगे। ये देखिए, सारी सब्ज़ियाँ हमने ऐड कर दी हैं और अच्छे से हम इसे चला लेंगे। उसके बाद में अपना मटर, सोयाबीन की बड़ी जो हमने भिगा कर रखी थी, उनका पानी निकालने के बाद उसको भी हम ऐड कर लेंगे कढ़ाई में और अच्छे से हम अपने पौने की हेल्प से इसको मिक्स कर देंगे। सब्ज़ियाँ अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। आप यहाँ पर दो बड़े चम्मच दही भी डाल सकते हैं और यदि आपके पास दही नहीं है तो आप दही यूज़ ना करें। यहाँ पर मसाले डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला। आप यहाँ पर बिरयानी मसाला भी यूज़ कर सकते हैं यदि आपके पास नहीं है तो ज़्यादा ज़रूरी भी नहीं है कि आपको मसाला यूज़ करना है। उसके बाद हम नमक डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे जो हमारे मसाले हैं सारी सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो जाएं। इसको अच्छे से चलाने के बाद हम इसे दो मिनट तक ढककर पकाएंगे। आप देख सकते हैं दो मिनट के बाद हमारी सब्जियों में कलर कितना अच्छा आया है। सारे मसाले सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पर cooker लूँगी और cooker में दो चम्मच देसी घी नीचे डाल लेंगे, जिससे कि हमारी बिरयानी cooker में ना लगे। उसके बाद में हम cooker में एक चावल की लेयर बनाएंगे। आप देख सकते हैं cooker में हम एक चावल की लेयर बना देंगे अच्छे से फैला के। आप ये देखिए इस तरीके से बनानी है। चावल के ऊपर हमें जो फ्राई सब्जियां करके रखी हैं उसकी एक लेयर बनाएंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से हम लेयर बनाए उसकी। ये देखिए इसकी लेयर बन चुकी है। उसके बाद जो हमने प्याज भून कर रखा है उसको भी डाल देंगे।
उसके बाद हम दोबारा से चावल की एक लेयर बनाएँगे सब्जियों के ऊपर। ये देखिए, इसकी एक लेयर बना देंगे अच्छे से फैला के। और उसके बाद में दो चम्मच देसी घी डालेंगे। इसके बाद सब्ज़ी की एक और लेयर बनाएँगे। आप देख सकते हैं इस तरह से हमारी एक सब्ज़ी की एक और लेयर बन गई है। उसके बाद हम अपने भुने हुए प्याज जो है इसके ऊपर डाल देंगे। कटा हुआ हरा धनिया, आपके पास पुदीना है तो आप पुदीना भी डाल सकते हैं, उससे भी अच्छा टेस्ट आता है। इसके बाद सब्जियों के ऊपर हम एक और चावल की लेयर बनाएँगे। देखिए सारे चावल डालकर हम इसकी अच्छे से एक और लेयर बना देंगे सब्जियों के ऊपर। ये देखिए लेयर बन चुकी है। अब यहाँ पर जो हमारे ब्राउन ऑनियन थे वो डाल देंगे। कटा हुआ हरा धनिया और हल्का सा नमक, क्योंकि हमारे चावल में नमक नहीं है। और यहाँ पर मैंने दो कटोरी चावल लिए तो, तो यहाँ पर मैं चार कटोरी पानी डालूँगी। उसके बाद हम cooker का ढक्कन लगाएँगे और हाई फ्लेम पे एक सीटी लगने देंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम सिम कर देंगे, दो मिनट और पकने देंगे और उसके बाद गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे। cooker को खुद से ठंडा होने दें। जब cooker ठंडा हो जाए उसके बाद हम ढक्कन खोल कर देखेंगे। आप देख सकते हैं हमारी बिरयानी कितनी बेहतरीन बनी है, जिसका कलर बिल्कुल ही मन लुभाने वाला है। देखिए, आप देख सकते हैं हमारे चावल और सब्जियां अच्छे से पक चुके हैं। और अपने हम इस पौने की हेल्प से देखेंगे चावल हमारे कितने खुले खुले बने हैं। और सब्जियां भी देख सकते हैं जो हमने लेयरिंग की थी वो बहुत ही अच्छे से चावलों में उसका कलर आ चुका है। देखिए कितने अच्छे से बनी है। आप इस तरीके से एक बार बिरयानी बनाएंगे तो उंगली चाटते रह जाएंगे। Thanks for watching.